नमस्कार, जय माता दी। मैं हूँ आपकी अपनी लाइफ डिज़ाइनर जीतू आचार्य। कुछ खास वजहों से आपके घर के अंदर कले कलेश होता है, कुछ खास वजह से आपके घर के अंदर सुकून नहीं रहता, कुछ खास वजह के कारण आपके घर में नहीं आता है धन, और किसी खास वजह से ही, किसी खास वजह के कारण ही आपके रिश्ते नहीं रहते हैं अच्छे। अब ये वजह हैं कौन कौन सी? क्या कभी आपने गौर करने की कोशिश की है, या फिर आप सिर्फ और सिर्फ काम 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 और पैसा पैसा पैसा, मनी मनी मनी, धन धन धन, या फिर ऐश और ऐश और ऐश, यानी घूमना, पार्टी, पैसा, काम, बस ये चीज़ें हैं। क्या घर का वातावरण कुछ नहीं है आपके लिए? कहते हैं कि घर के अंदर अगर आप चार घंटे की भी सुकून की नींद ले लेते हैं तो आपका दिन बहुत अच्छा जाता है। वैसे तो कायदे से नींद सात से आठ घंटे की लेनी चाहिए, लेकिन एक जर्नली एक कहावत की बात करते हैं कि अगर आप कुछ पल भी अपने घर के अंदर सुकून से बिता देते हैं तो आपका दिन जो है वो बहुत बेहतर जाता है। ये बहुत बड़ी कहावत है और बहुत सही भी है। घर का वातावरण बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। घर का माहौल, घर का वातावरण, घर की चीज़ें भाई इसे संभालने की बहुत ज़रूरी है। अब ये होता क्यों है? सबसे पहले घर में रहने वाले लोगों को देखते हैं, क्योंकि घर है तो परिवार के सदस्य है ही है, तो परिवार के सदस्यों का जो टेम्परामेंट है वो कैसा होना चाहिए। देखिए, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट क्या होता है कि शाम को सूर्य अस्त के बाद और सुबह, यानी ये दो ऐसे पहर होते हैं जहां कहते हैं अपने घर की वाइब्रेशंस बड़ी अच्छी होनी चाहिए। सुबह का जो वातावरण होता है वो पूजा भक्तिमय होना चाहिए और शाम का जो वातावरण होता है वो बड़ा सूदिंग सा होना चाहिए, क्योंकि गोधूली वेला होती है। कहते हैं उस समय अगर आप अपने घर के अंदर कुछ मंत्र चैंट लगाते हैं तो आपके घर की एनर्जी जो है वो पॉजिटिव होती है। लेकिन घर के लोगों को कैसे बदल सकते हैं आप? बदल सकते हैं। ये जो आपने एक सिस्टम तैयार किया है ना कि बच्चे कहाँ हैं जी, बच्चे सो रहे हैं अभी तक, कितने बज गए जी, ग्यारह बज गए, कब उठेंगे जी, बारह बजे उठेंगे। ये सिस्टम किसने तैयार किया? ये तो आपने तैयार किया है। बच्चे कहाँ क्या कर रहे हैं जी, पढ़ रहे थे जी रात भर, आपने देखा था वो पढ़ ही रहे थे क्या? क्या पढ़ रहे तो क्या दिन में नहीं पढ़ सकते हैं बच्चे? यानी हमने ये जो सूर्य उदय के कुछ घंटों के बाद उठने की रीत बनाई है, ये कहीं ना कहीं आपके बच्चों को, आपके घर की एनर्जीज को नेगेटिव कर रहा है। क्या पहले बच्चे नहीं पढ़ते थे? I P S I A S officer क्या पहले नहीं बनते थे? बनते थे। अगर आज के ज़माने में कंपटीशन है तो उस ज़माने में भी तो कहीं कंपटीशन रहा होगा। आज के ज़माने में तो आपके पास बहुत फैसिलिटीज़ हैं, लेकिन उस ज़माने में तो फैसिलिटीज़ भी नहीं थी। एक छोटी सी रोशनी लो होती थी, उसी के साए में बैठ करके पढ़ाई कर लेते थे। लेकिन सुबह सूर्य उदय से पहले उठते थे वो। तो घर के माहौल को स्वयं खराब कर रहे हैं। अच्छा, ये बच्चों की बात टाल दीजिए, पेरेंट्स भी तो यही करते हैं कि माता जी कहाँ हैं, वो तो अपने आठ बजे नौ बजे उठेंगी जी, माता जी भी नहीं उठती हैं तो बच्चे कहाँ से उठेंगे। तो सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक है हमारा ज़िंदगी का वो है कि देर से सोना और देर से जागना। जब ये दो सिस्टम की बायोक्लॉक ही आपने अपनी खराब कर ली है तो वहाँ कहीं ना कहीं इसका वाइब्रेशंस जो होता है आपके घर के अंदर होता है। फिर आती है बात कि घरों के अंदर पार्टीज का सिस्टम, और पार्टीज कौन सी? शाम को। शाम को कौन सी चीज़ों की पार्टी? तामसिक चीज़ें, खास करके मांसाहार भी खाते हैं और साथ के साथ अल्कोहल भी पीते हैं। घर के अंदर ही क्यों ये सारी चीज़ें? घर एक मंदिर है और उसे जितना आप शुद्ध रख सके उतनी ही उसकी वाइब्रेशंस आपकी शुद्ध और शुभ होंगी। तो कभी भी तामसिक चीज़ें घर के अंदर नहीं लानी चाहिए। इसीलिए कहते हैं मांसाहार मांस मदिरा से थोड़ा दूर रहना चाहिए अगर आपने अपने घर के वातावरण को शुभ और शुद्ध बनाना है। अब आती है बात घर के अंदर जो हम एक पेंट का सिस्टम चला है, लाल रंग, पीला रंग, नीला रंग, फिरोजी रंग और रंग, ये रंग, ये कहीं ना कहीं ऊर्जा जो है वो आपके लिए एक नेगेटिव ऊर्जा तैयार करता है। घर का वातावरण हमेशा सूदिंग होना चाहिए और ख़ास करके उन कमरों का वातावरण जहां आप शयन के लिए जाते हैं, सोने के लिए जाते हैं, मन को सुकून चाहते हैं, वहाँ थोड़ा सा सूदिंग वातावरण रहता है। कलर्स का खास करके चुनाव आप सूदिंग चुनाव कीजिएगा तो अच्छा रहेगा। हाँ, ड्राइंग रूम का वातावरण आप थोड़ा सा वाइब्रेंट रख सकते हैं, यानी थोड़ा सा कलर्स का इस्तेमाल आप वहाँ कर सकते हैं। लेकिन वहाँ जहाँ पूजा स्थान, जहाँ बच्चों की स्टडी का टाइम है, प्लेस है, जहाँ आपके सोने की प्लेस है, तो उन जगहों पे थोड़ा सा सूदिंग रखना चाहिए। फिर आती है कि घर की एंट्रेंस पे बिखरे हुए आपके जूते।
घर की एंट्रेंस पे रखा हुआ कूड़ादान यानी डस्टबिन जिसे हम कहते हैं, घर के फ्रंट में रखे हुए ऐसे पौधे जो कांटेदार हैं। कहने को तो गुलाब के पौधे रखे होते हैं लेकिन उसमें कांटे होते हैं, कांटे का पौधा नहीं रखा जाता एंट्रेंस के ऊपर। तो ये चीज़ों को भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, दूर करना है, ताकि आप अपने घर की ऊर्जा, घर की वाइब्रेशंस ये पॉजिटिव बना सकें। फिर आती है कि हम घर की तो बात कर लेते हैं, आज छत जो होती है वो ज़्यादातर लोगों की कॉमन छत होती है, लेकिन छत सिर्फ हम लोग एक दूसरे के ऊपर डाल देते हैं, वो साफ करा देंगे, वह साफ करा देंगे, हम क्यों कराएं, क्योंकि हम वो तो है नहीं, सबसे ऊपर फ्लोर में तो वो रहते हैं, हमने क्यों करवाना ये सब। लेकिन वो छत जो है वो एक छत आप सबके लिए वाइब्रेशंस क्रिएट कर रही है। और कौन सी वाइब्रेशंस? नेगेटिव, यानी वहाँ कूड़ा, क्लटर, गंदगी, छोटे छोटे ऐसे अनवांटेड पौधे उग जाना, यानी कुछ चीज़ें ऐसी जो नेगेटिव ऊर्जा क्रिएट करते, कूड़े का ढेर लगा होना कॉमन है ना। तो एक टर्न लगा लीजिए, आज मेरी बारी, फिर आपकी किसी और की, फिर किसी और की। तो जो छत की वाइब्रेशंस है वो भी आप सभी के घरों के अंदर अच्छी आनी चाहिए। फ्लैट सिस्टम है तो क्या हुआ, सफाई थोड़ी मना किया उन्होंने। लेकिन अब आती है एंट्री। एंट्री भी कॉमन होती है सबकी, लेकिन एंट्री पर तो क्या हुआ, हमारा तो फ्लोर सेकंड है, थर्ड है, फर्स्ट है, तो क्या हुआ, लेकिन जाते कहाँ से हैं आप? उसी एंट्री से जाते हैं जहाँ से सब लोग चढ़ते हैं। तो अपनी एंट्रेंस को बहुत ही अच्छी खुशनुमा बनाइए, यानी अच्छे अच्छे पौधे लगाइए, कुछ फूलदार पौधे लगाइए, खुशबूदार पौधे लगाइए, जिसके फूलों की महक आपको आए जब आप निकलें और जब आप किसी कार्य के लिए जाएं तो भी आपके घर का वातावरण बहुत अच्छा हो सकता है। आपकी मेन एंट्री कभी डस्टबिन नहीं होना चाहिए, मेन एंट्री के ऊपर डस्टबिन कूड़ेदान नहीं होना चाहिए और फैले हुए जूते नहीं होने चाहिए। तो इन चीज़ों का भी आपने खास करके ध्यान रखना है। घर के अंदर चौबीस घंटे अगर चिड़चिड़ापन होता है उस घर में लक्ष्मी नहीं आती है। घर के अंदर नेगेटिव माहौल होता है तो धन भी नहीं आता, सुकून भी नहीं होता है। घर के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा तामसिक चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है तो उस घर की वाइब्रेशंस बहुत पॉजिटिव नहीं होती है। घर के अंदर देर से सोना, देर से जागना, उस घर का सूर्य और चंद्रमा दोनों खराब होते हैं। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखिए ताकि आपका घर वाकई ही एक मंदिर कहलाए और जब आप उस घर से बाहर निकलें किसी भी कार्य के लिए तो आप कभी भी खाली हाथ वापस ना आए, हमेशा तरक्की साथ लेकर के आए और खुशियाँ साथ लेकर के अपने घर के अंदर आए।
ये इस तरीके का जब भी हम अपने घर का वातावरण रखते हैं तो हमारे घर का वातावरण अच्छा भी होता है और हमारा जीवन भी खुशियों और सुकून से भरा होता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा और मेरी आने वाली हर वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। हर सुबह छः बजे हम राशिफल के साथ भी हाजिर होते हैं। हर दिन आपका राशिफल, आपके लिए लकी टिप, आपके लिए गोचर, आपके लिए खास करके जिनका बर्थडे होता है उनके लिए हम कुछ खास उपाय लेकर के आते हैं। वो सारे उपाय भी आप ज़रूर देखा करें। उसमें एक लकी अक्षर होता है, अगर आप हर दिन उसका इस्तेमाल, उसका प्रयोग करते हैं तो आप अपने दिन को भी बेहतर बना सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मेरी आने वाली हर वीडियो का इंतज़ार कीजिए। तब तक के लिए नमस्कार।